हेलो दोस्तों मैं हूँ विशेक और गैजिस्ट यूज़ के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागित करता हूँ आज हम करेंगे क्विक इंबॉक्सिंग को साथ ही साथ एक ओनेस्ट रिव्यू रेड्मी के टोन्टी खा तकरीबण 2,000 रुपे रेड्मी के टोन्टी के आपको देने होंगे क्या HD में फोन बेहतर है Realme X से या पर Realme X आपको लेना चाहिए क्योंकि हम एक छोटा से comparison भी इस वीडियो में करने वाले हैं इस फोन का camera wise तो चलिए शुरुआत करते हैं अन्बॉक्सिंग के साथ तो चलिए शुरुआत करते हैं इस review को और सबसे पहले बात करेंगे इस phone के look and feel के बारे में सबसे कमाल की बात यह है कि इस phone और Redmi K20 Pro में दौनों में कोई भी compromise Xiaomi ने नहीं किया है build quality में, design में look and feel इस phone की भी काफी attractive है बिल्कुल exactly same है triple camera यहाँ भी दिये गए हैं अलाकि थोड़ा बहुत बरक है वो आगे बताएंगे look and feel लेकिन same है इसमें भी आपको Gorilla Glass 5 back में मिलता है glass back मिलता है premium finishing और build quality Xiaomi ने दी है इस phone में क्योंकि ना सिर्फ आपको Gorilla Glass 5 front और back में मिलता है आपको metallic frame भी मिलता है जो कि aluminium 6 target series है जो कि iPhone में इस तरह का aluminum use हो चुका है connectivity की बात करें तो एक सबसे बड़ा धोका या कह सकते एक तरह का compromise जो कि किया जाएगा इस phone के साथ जो लोग इस phone का 64 GB variant लेंगे 64 GB वाले version में आपको FD card का slot नहीं मिलता है तो अगर आपने phone ले लिया और 64 GB वर्जन लिया तो उस case में आपको storage की problem future में पक्का आ सकती है डिस्प्ले की बात करों तो 6.3 inch का काफी vibrant colorful display मिलता है काफी बड़ा display है और viewing angles display के बहुत अच्छे है यह FHD plus display है AMOLED display है और साथ ही साथ इसका color का brightness है display का brightness है वह भी काफी जादा है 650 plus का lux आपको मिल जाता है जो की काफी bright इस display को बना देता है यहाँ पे इस display पे HDR का support दिया गया है तो अगर आप YouTube पे वीडियो देख रहे है और HDR वीडियो देखना चाहते हैं तो वो यहाँ पे आपको option मिल जाता है बात करते हैं प्रोसेसर की तो प्रोसेसर के मामले में यह एक इकलौता phone है इंडिया में पहला जिसमें आपको Snapdragon 730 मिल रहा है जो की एक नया प्रोसेसर और ऐसा कहा है Xiaomi ने भी Qualcomm ने भी कि यह उनका 3rd fastest प्रोसेसर है अब तक का जितने भी launch हुए लेकिन gaming में graphics में जादा कुछ फरक देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि यहां पर अगर हम बात करें PUBG की तो HD graphics setting के साथ high frame rate में आप PUBG खेल सकते हैं ultra में नहीं खेल सकते हैं और extreme graphics पे भी फिलाल आप नहीं खेल सकते हैं लेकिन हाँ day to day usage multitasking में आप compare करते हैं Realme X के साथ Realme X के N2 Benchmark score की बात करें 1,56,000 का score है जबके इस phone का N2 Benchmark 2,10,000 के आसपास आता है तो SMMA एक improved processor है definitely बहतर processor है Snapdragon 710 से compare करते हैं Camera की बात करें तो यहां पे भी आपको triple cameras मिल जाते हैं जैसे K20 Pro में मिलते हैं लेकिन एक फरक है यहां पे एक नया sensor है लेकिन overall camera clarity में हमने यहां पे कुछ shots ली हैं जो कि आप देख सकते हैं कि वह काफी similar दिखते हैं चाहे आप K20 Pro से shoot करें या पिर इस phone से shoot करें तो camera clarity काफी कुछ similar ही है बहुत हलका सा फरक है जो कि आपको महसूस नहीं होगा unless कि आप बिल्कुल close-up वाला shot ले जैसे कि यहां पे हमने एक shot लिया है जिसमें Spider-Man को हमने capture किया है और यहां पे सेम जगह आप करके focus किया है उसके बाद भी जब आप सेंटर में Spider-Man की दौनों आखों के बीच में zoom in करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जादा clarity आपको मिल रही है Redmi K20 Pro की photo में compare to Redmi K20 की photo में camera modes में आपको सारे option मिल जाते हैं जैसे कि slow motion mode आपको 48 Megapixel का camera photo भी आप ले सकते हैं अलग कि sensor different है लेकिन overall picture clarity वैसी ही मिल जाती है video stabilization की बात करें तो यहां पे हमने एक video sample बनाया है जो कि आप देख सकते हैं जिससे आपको idea लगेगा इस phone के video stabilization की यहां पे electronic image stabilization मिलता है आपको optical image stabilization इस phone में नहीं मिलता है 960 fps का slow motion आप बना सकते हैं sample आपके सामने है अब अच्छी बात यह है कि यहां पे भी आपको pop-up selfie camera मिल रहा है यहां पे आपको sapphire glass भी मिल जाता है जिससे camera protected रहता है अगर मैं बात करूँ selfie की तो selfie यहां पे जो मैंने capture की है इस phone से वो मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरह की clarity आपको मिल जाती है zoom in करेंगे अगर आप तो आप देख सकते हैं कि face clear है और artificial colors वगर नहीं है तो photo अच्छी लग रही है अगर इसी photo को मैं outdoor लेता हूँ तो outdoor में और भी जादा clarity मुझे देखने को मिल जाती है तो front camera के rivers तो यहां पे definitely अच्छे लग रहे है जिनमें details भी मिल रही है face clarity भी अच्छी है और fall to कोई colors या beautification mode यहां पे apply नहीं हो रहा है which is actually nice बट अगर हम बात करें यहां पे rear camera के photos की तो rear camera के photos कुछ इस तरह से आते हैं यह portrait mode में लिया गया photo है और आप देख सकते हैं पीछे की blurring तो अच्छी है ही साथ ही साथ आपको dynamic range of colors भी मिल रहा है यानि जो background blur है उसमें भी color देखने को मिल रहा है अगर आप without bouquet effect के photo लेते तब भी photo अच्छी आ जाती है तो यहां पे rear camera और front camera दोनों ही अच्छे perform कर रहे हैं loudspeaker की बात करो तो इस phone अब एक जो चीज इस phone को एक तरह से premium बनाने के बाद un-premium कर देती है वो है यहां का UI अलग अलग तरह पे आपको जो basically blotware देखने को मिलता है वो चीज मुझे सही नहीं लगी है again मैं इतना कहूंगा यहां पे कि Xiaomi अपनी approach change करने की थोड़ी सी जरूरत है अपनी लगना चाहिए कि इस phone में भी वही 10,000 रुपे phone वाला OS है और यहां पे इस OS को और अच्छे से optimize करके जादा बहतर option देने चाहिए ताकि add वगरा से पूरी तरह से छुटकारा पाया जा सके बात करें बैटरी की तो चारज़ा इमिज की बैटरी है और आपको मैंने बता ही दिया है कि fast charging के तुरू आप इसको एक घंटे के अंदर भी चारज कर सकते हैं otherwise default charger से देड़ घंटे में आप चारज कर सकते हैं एक दिन के battery backup आपको अराम से मिल जाता है बाकी आपकी usage के उपर है अब दो चीज़े आप मैं बताना चाहूंगा एक है face unlock और दूसरा है fingerprint scanner fingerprint scanner यहाँ पे in display में है बिल्कुल fast and responsive है फटा फट phone को unlock कर देता है लेकिन जो face unlock की speed है वो थोड़ी सी slow है आप खुद देख सकते हैं यहाँ जैसे ही मैंने camera launch किया और अब मैं front camera में अब यहाँ पे आपको एक quick camera comparison दे देते हैं इस phone का यानि की Redmi K20 Pro का Realme X के साथ तो कुछ इस तरह से यहाँ पे पिच्चेस आती है मैं कह सकता हूं कि दौनों की devices में जो camera है वो अच्छी clarity वाला camera है और अच्छी photos capture कर लेता है overall अगर मैं बात कर लूँ colors की बारे में तो colors जादा natural यहाँ पे Redmi K20 की दिख रहे हैं compared to Realme X जो कि थोड़ से over saturated colors देता है मुझे ऐसा लगता है साथ-साथ यहाँ पे एक action figure है आप देख सकते हैं कि इस photo में दौनों ही devices ने इस action figure को अच्छी से capture किया है और अगर मैं कहूं यहाँ पे मैं अपना favorite select करूं तो यहाँ पे Realme X की photo मुझे जादा अच्छी लग रही है compared to K20 की photo पाकी आप लोग उताइए कि आपको कौन सी photo जादा पसंद है तो दोस्तों यह था हमारा quick unboxing साथ-साथ-साथ एक quick review Redmi K20 का अगर मैं बात करूं इस phone को suggest करने की तो यह phone definitely मैं आपको recommend करता हूँ आप इसको ले जाते हैं लेकिन एक ही बात है कि वह इसमें FD card slot क्यों नहीं दिया वो भी 64GB वाले version में यह मुझे समझ में नहीं आती बात और साथ-साथ इस phone का display इस phone की look and feel इस phone की performance सब कुछ आपको बहुत लुभाएगी लेकिन लेने से पहले देख लेना कि आपको कितना discount मिल रहा इस phone के purchase के time इतना ही मैं कहूंगा बाकी आपकी मर्जी है फिलाल इस वीडियो में इतना ही I hope इस वीडियो आप पसंद आएगा अगर वीडियो चल लगा है तो like बटन जोर दवाईए इस तरह के और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे बहुत बहुत शुक्रिया जैहिन वन्यमात्रंग